गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में इस सेशन के नए कोर्स शुरू हो गए हैं और इन सभी कोर्स की जानकारी के लिए छात्र यूनिवर्सिटी की साइट पर जाकर देख सकते हैं। तो इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी में खुद आकर भी जानकारी ले सकते हैं। इसको ध्यान में रखते हुए यूनिवर्सिटी की तरफ से तमाम इंतजाम आज किए गए, जिससे स्टूडेंट्स को पूरी जानकारी मिल सके। यूनिवर्सिटी में ही कोर्स शुरू होने से स्टूडेंट्स को काफ़ी फायदा मिलेगा। यही नहीं, गुरुग्राम के स्टूडेंट्स को इन कोर्स के लिए बाहर जाना पड़ता था, लेकिन अब गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में ही ये शुरू किए गए, जिससे स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी फायदा होगा। गुरुग्राम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर दिनेश कुमार से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता संजय राठौर ने।
गुरुग्राम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर मिस्टर दिनेश कुमार मेरे साथ हैं और साफ तौर पे जिस तरीके से आप गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में जितने भी कॉलेज हैं या फिर यूनिवर्सिटी कैंपस की मैं बात करूं तो स्टूडेंट को किस तरीके से और ज़्यादा शिक्षित किया जाए और उसके साथ साथ उसको बढ़ावा दिया जाए। सर, सबसे पहले अपने बारे में थोड़ा सा मुझे परिचय दे दीजिए।
जी, मेरा नाम प्रोफेसर दिनेश कुमार है। मैं अभी वाइस चांसलर हूँ गुरुग्राम विश्वविद्यालय में और पिछले लगभग सात महीने मेरे को यहाँ पर अभी आए हुए हुए हैं। उससे पहले मैं वाइस चांसलर रहा था JC Bose university of science and technology Faridabad में। लगभग छः वर्ष का कार्यकाल मैंने वहाँ बिताया और उससे पहले जो मेरी परमानेंट पोजीशन है, मैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर हूँ और इलेक्ट्रॉनिक्स मेरा सब्जेक्ट है।
सर, मैं बात करूँ गुरुग्राम यूनिवर्सिटी की, मैं बात करूं नई यूनिवर्सिटी किस तरीके को इसको आगे ले जाने की प्रक्रिया शुरू होगी और साथ ही साथ कौन-कौन से नए जो कोर्सेज हैं यूनिवर्सिटी में लाए गए हैं पीजी?
जी देखिए, अभी जो हमारा जो कैंपस है वो गुरुग्राम विश्वविद्यालय का एक बिल्डिंग से लगभग ग्यारह एकड़ की जो बिल्ड ये कैंपस है उससे काम चल रहा है यहाँ पर, क्योंकि ये सरकार ने कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज की बिल्डिंग थी, हमें यूनिवर्सिटी चलाने के लिए टेम्परेरीली दी है। लेकिन हमारा मेन कैंपस यहाँ से लगभग दस किलोमीटर दूर मानेसर साइड में जाके ककरौला गांव के पास सेक्टर अट्ठासी है, वहाँ पर चवालीस एकड़ की भूमि हमें मिली है और उसमें हमारा कैंपस बनना शुरू हो गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत तेज़ी से उस काम को शुरू कराना चाहते हैं और मेरे को उम्मीद है कि सरकार हमें बहुत सारे फंड भी रिलीज कर रही है जल्दी और उसके बाद उसका काम बहुत तेज़ी से शुरू होगा। लेकिन जैसे कि आपने कहा कि यहाँ पर कोर्सेज कौन कौन से शुरू हो रहे हैं, कोर्सेज हमने रफली हमारे यहाँ पर जब मैं आया था अठारह उन्नीस के करीब कोर्सेज चलते थे। इस बार मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि बीस नए प्रोग्राम हमने ऐड किए हैं। उसमें इंजीनियरिंग के प्रोग्राम हैं, बहुत सारे मास्टर डिग्री के प्रोग्राम हैं, हमारे मीडिया टेक्नोलॉजी से रिलेटेड प्रोग्राम हैं और भी बहुत सारे जो हॉस्पिटलिटी और कई तरह के मेडिकल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड प्रोग्राम भी हमने इसमें इंक्लूड किए हैं। तो मैं समझता हूं कि जो स्टूडेंट्स को एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि सरकारी विश्वविद्यालय में देखिए, प्राइवेट में बहुत सारी फीस होती है, सरकारी में फीस भी कम होती है और सरकारी का एक मान्यता भी अलग तरीके से चलती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो एनसीआर के छात्र हैं उनके लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
सर, यूएसपी क्या है यूनिवर्सिटी की और किस तरीके से अब?
देखिए, यूनिवर्सिटी की यूएसपी बनने में तो समय लगता है, लेकिन इतना ज़रूर है कि ये यूनिवर्सिटी साइबर सिटी में बन रही है, तो इसकी यूनिवर्सिटी की यूएसपी अपने आप ही एक ऐसी यूएसपी बनेगी कि लोग जो बच्चे हैं पढ़ते पढ़ते उनको जॉब मिलेगी। तो अभी हमने यहाँ पे एक प्रोविज़न किया है कि हमारे यहाँ पर बहुत सारी फॉरेन लैंग्वेजेस के कोर्स हमने शुरू किए हैं, जैसे जापानीज में है, जर्मन में है, अगले साल फ्रेंच में भी शुरू करेंगे। तो हमारे जो स्टूडेंट हैं जो यहाँ पढ़ने लिखने के बाद खाली हिंदुस्तान में नौकरी नहीं करेंगे, बल्कि जो वर्ल्ड के जो दूसरे जो कंट्री हैं वहाँ पर भी नौकरी करने जा सकते हैं। और ऐसा एक माहौल बनेगा कि यहाँ पर पढ़ने लिखने के लिए एडमिशन मिलने की देर है, नौकरी उसके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं हो गई।
सर, प्राइवेट कॉलेज या यूनिवर्सिटी की बात करूं, उसके बजाय अब गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में जो छात्रों का रुझान है वो बढ़ता जा रहा है, क्योंकि डेट क्लोज हो गई थी लेकिन अभी भी आवेदन आ रहा है, जिसके चलते आपने डेट बढ़ा दी गई है।
हाँ जी, डेट इसलिए बढ़ाई कि बहुत सारे विद्यार्थियों की रिक्वेस्ट थी कि जी हमने अप्लाई नहीं कर पाए, टाइम पे ये रिजल्ट नहीं आया था, तो हमने सोचा कि जो बड़ा हित है तो उसको ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों का इसको डेट को बढ़ाया। लेकिन यहाँ पर विद्यार्थियों की एडमिशन के लिए बहुत ज़्यादा रस है इस बार, बहुत ज़्यादा लोगों को लगने लग गया है कि यूनिवर्सिटी एक बहुत सीरियसली तेज़ी से ऊपर काम बढ़ने के लिए काम कर रही है। जैसा कि मैंने बताया कि सारे कोर्सेज हमारे ए आई सी टी अप्रूव्ड हो गए हैं या बी सी आई से अप्रूव्ड हैं या फार्मेसी काउंसिल से अप्रूव्ड हो गए हैं। सारे के सारे जो एजेंसीज हैं, जो इसको कंट्रोलिंग एजेंसीज हैं, उनके माध्यम से इनको अप्रूवल के बाद ही इन कोर्सेज को शुरू किया गया है।
सर, अब छात्रों की स्किल की मैं बात करूं, स्किल डेवलप करने के लिए क्या तैयारी है पूरी यूनिवर्सिटी या फिर पूरी आपकी टीम?
देखिए, स्किल तो कैसे जनरेट हो सकती है कि विद्यार्थी क्लास में पढ़े और जो पढ़ने लिखने के बाद में जो उसको एक्चुअल काम करना है उसके लिए या तो इंडस्ट्री में काम करे या फिर वो लैब में या फिर एक तरह का माहौल ऐसा बने कैंपस में कि कुछ क्लब बने। तो हमने इन तीनों चीज़ों के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है कि कुछ स्टूडेंट हमारे इंडस्ट्री में पढ़ते पढ़ते इंटर्नशिप के लिए जाएंगे, कुछ विद्यार्थी हमारे यहाँ पर जो क्लब्स हैं, जो हमने इस बार 20 क्लब के करीब हमने स्टार्ट किए हैं, उसमें से हार्डवेयर क्लब है, सॉफ्टवेयर क्लब है, डांसिंग क्लब है, म्यूजिक क्लब है, कई तरह के क्लब हमने शुरू कर दिए हैं। और हमारे विद्यार्थी पढ़ने लिखने के अलावा उसके क्लब का भी मेंबरशिप रखेंगे, एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, उससे उनकी जो स्किल है वो स्किल बढ़ेगी और उनको विद्यार्थियों को, जैसा हमारी नई शिक्षा नीति में इवन हमारे प्रधानमंत्री जी और हमारे मुख्यमंत्री जी भी कहते हैं कि हमारी शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि जो खाली पढ़ने लिखने के बाद में केवल एग्जाम पास करके डिग्री नहीं देना है, उसको जो करना भी आना चाहिए काम, और उसके लिए हमने इस तरह का माहौल बनाया है।
सर, मैं बात करूं युवा वर्ग की, कहीं ना कहीं अब नशे की तरफ वो रुख करते नजर आ रहे हैं, पढ़ाई के साथ साथ कहीं ना कहीं गलत संगतों का वो शिकार हो रहे हैं, तो क्या लास्ट क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगे युवाओं?
देखो, मैं तो इतना ही कहना चाहता हूं कि अब हमारे जो युवा, जो हमारी पीढ़ी है, कि ये समय ऐसा है, अगर आप अपने आप को बचा के इस चीज़ से चलोगे तो आपके लिए आपका फ्यूचर बहुत बढ़िया होगा। अगर आप इस चक्कर में पड़ जाओगे, नशे के चक्कर में या ड्रग्स के चक्कर में, तो बहुत जल्दी आप आगे नहीं चल पाओगे। और ये मैं एक्सपीरियंस के बेस पर कहता हूँ, मैंने बहुत सारे विद्यार्थियों को देखा है, मेरे घर में भी मैंने चीज़ देखी है, आस पड़ोस में भी चीज़ देखी है कि नशा यदि आप करोगे तो लाइफ में आप सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। लाइफ थोड़े दिन का ये एक आपको वो मिलता है कि करंट सा मिलता है कि नशा करने के बाद क्या होगा, लेकिन उसके बाद आपको बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जी।
हाँ, तो बिल्कुल ये थे मेरे साथ Dinesh Kumar ji, vice chancellor गुरुग्राम यूनिवर्सिटी, जिन्होंने साफ तौर पे यही कहा है कि अब गुरुग्राम यूनिवर्सिटी में 20 नए जो कोर्स हैं वो शामिल कर लिए गए हैं। हालांकि जिस तरीके से प्राइवेट यूनिवर्सिटी या कॉलेज की मैं बात करूं, लाखों रुपए आपको खर्चने पड़ते हैं, लेकिन जब सरकारी संस्थान में आप आते हैं आपको बेहतर शिक्षा मिलती है और साथ ही साथ जो आपका जेब का खर्चा है वो भी कम होता है। गुरुग्राम से कैमरामैन विनय के साथ संजय राठौर।